दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जॉन मिल्टन के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क ऐसे Areopagitica के ऊपर बात करेंगे। सिंपल तरीके से इस ऐसे को समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन को प्रेस कर और क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's begin. दोस्तों, ये जो वर्क है Areopagitica, ये दोस्तों जॉन मिल्टन के द्वारा इंग्लैंड गवर्नमेंट के ऊपर एक अटैक था। क्या हुआ था दोस्तों कि 1643 में इंग्लैंड गवर्नमेंट ने एक लॉ बनाया था जिसका नाम था लाइसेंसिंग ऑर्डर। इसमें दोस्तों क्या हुआ था कि इंग्लैंड गवर्नमेंट ने 1643 में इंग्लैंड के जितने भी राइटर्स थे, जितने भी पोएट थे, उनको रेस्ट्रिक्ट कर दिया था लिखने से और पब्लिश करने से। अगर कोई भी राइटर, कोई भी पोएट कुछ लिखता है इंग्लैंड में, तो सबसे पहले उसको इंग्लैंड के गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा उसको छपने से पहले, उसको पब्लिश करने से पहले। तो ये एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का वायलेशन है। तो इसके लिए गवर्नमेंट के द्वारा ये जो बुरा लॉ बनाया गया था, ये जो एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का जो वायलेशन का जो लॉ बनाया गया था, इसके विरुद्ध में जॉन मिल्टन ने Areopagitica को लिखा था। यहाँ पे दोस्तों इस ऐसे में जॉन मिल्टन ने इस लॉ को, लाइसेंसिंग ऑर्डर जो लॉ था 1643 का, इस लॉ को उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था। उनके हिसाब से ये जो लॉ है ये रेस्ट्रिक्ट करता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को। उन्होंने ये कहा था कि गवर्नमेंट कभी भी फ्रीडम, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रेस्ट्रिक्ट नहीं कर सकता। इंग्लैंड के जितने भी लोग, लोग हैं, जितने भी पीपल है, उनका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन उनका राइट है, उनका फंडामेंटल राइट है, तो इसको गवर्नमेंट रेस्ट्रिक्ट नहीं कर सकता, ये एनार्की हो जाएगा। अब दोस्तों गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि गवर्नमेंट के अंदर एक डर था कि अ-, अगर इंग्लैंड के राइटर्स या फिर पोएट चर्च या फिर गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ लिख देंगे तो इस, इससे प्रॉब्लम हो जाएगा। इसके लिए उन्होंने ये रूल बनाया था। तो मिल्टन ने यह कहा था कि गवर्नमेंट को कभी भी प्रिंटिंग मीडिया और ऑथर के ऊपर बैन इम्पोज नहीं करना चाहिए, रेस्ट्रिक्शन इम्पोज नहीं करना चाहिए लिखने से और प्रिंटिंग करने से, क्योंकि उन्होंने कैथोलिक चर्च को भी, कैथोलिक चर्च को भी उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था रिलीजियस डोमिनेशन के लिए, क्योंकि उस टाइम पे चर्च एंड गवर्नमेंट दोनों, दोनों इंग्लैंड में बहुत ही पावरफुल थे, तो इसके लिए रूल बनाया गया था। जॉन मिल्टन ये कहते हैं कि पार्लियामेंट कभी भी लिखने से ऑथर को या फिर पोएट को नहीं रोक सकता, और अगर कोई भी राइटिंग, कोई भी, अ, राइटिंग अगर पार्लियामेंट को पसंद ना आए, तो इसलिए वो राइटर या फिर यानी पोइट को नहीं रोक रोक सकता, क्योंकि ये उनका राइट है, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का वायलेशन है। उन्होंने चार्ल्स वन को भी क्रिटिसाइज़ किया है, क्योंकि चार्ल्स वन ने प्रिंटिंग के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाया था जब वो पावर में थे, किंग चार्ल्स वन जब पावर में थे तब उन्होंने प्रिंटिंग के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाया था। तब भी अगर कोई राइटर कोई पोइट कुछ छापना चाहता है तो गवर्नमेंट से परमिशन लेना ज़रूरी था इंग्लैंड में, तो इसलिए उन्होंने चार्ल्स वन को भी क्रिटिसाइज़ किया है इस ऐसे में, क्योंकि राइटर का जॉब होता है सोशल प्रॉब्लम को उठाना, सोशल प्रॉब्लम को सबके सामने रखना ताकि वो सॉल्व हो सके। इसलिए जॉन मिल्टन ने यह कहा है कि राइटर को कभी भी हमेशा फ्री रहने देना चाहिए ताकि वो सोसाइटी को अच्छे से शो कर पाए, सोशल जो प्रॉब्लम है उसको अच्छे से शो कर पाए ताकि वो मिट सके। इसी तरह दोस्तों जॉन मिल्टन ने इस वर्क में Areopagitica में जो 1643 का जो लॉ था, लाइसेंसिंग ऑर्डर जो लॉ था इंग्लैंड गवर्नमेंट के द्वारा, उसको क्रिटिसाइज़ किया है और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हित के ऊपर उन्होंने ये ऐसे को लिखा है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, आज के लिए इतने। गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।